नमस्कार, VKBNews की सबसे खास, सबसे सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। गोवा चुनाव के बहाने भाजपा शिवसेना फिर आमने सामने है। शिवसेना नेता संजय राउत ने कहा कि महाराष्ट्र से नोटों के बैग भरकर गोवा भेजे जा रहे हैं, क्योंकि गोवा में बीजेपी छोड़ने वाली लाइन ने लगी हुई है। वहीं एक रिपोर्ट में कहा गया है कि मुंबई में प्रदूषण नियंत्रित की दिशा में बीएमसी और संबंधित एजेंसियों की चाल धीमी रही है, यह चिंताजनक है। तो भ्रष्टाचार और एक्सटॉर्शन के आरोपी परमबीर सिंह को सुप्रीम कोर्ट ने भी गिरफ्तारी और राहत देने से मना कर दिया है। इसी बीच कोलकाता की अभिनेत्री को वेब सीरीज में काम दिलाने का झांसा देकर अश्लील तस्वीरों के सहारे उसे ब्लैकमेल करने वाले और शारीरिक संबंध बनाने की मांग करने वाले एक 24 वर्षीय आरोपी को मुंबई पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। उधर प्रवर्तन निदेशालय ने बॉम्बे हाईकोर्ट में हलफनामा दायर कर राज्य के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की पत्नी आरती की ओर से संपत्ति की जब्ती को लेकर दायर याचिका का विरोध किया है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
शिवसेना के सांसद और वरिष्ठ नेता संजय राउत ने महाराष्ट्र में बीजेपी के नेता और पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र से नोटों के बैग भरकर गोवा भेजे जा रहे हैं, क्योंकि गोवा में बीजेपी छोड़ने वालों की लाइन लगी हुई है। कई विधायक और नेता बीजेपी को नमस्कार करते हुए नजर आ रहे हैं। संजय राउत ने कहा कि बीजेपी के नेता गोवा में नोटों की बारिश करवाने में जुटे हुए हैं। नोटों की खेप महाराष्ट्र से गोवा भेजी जा रही है। हम गोवा में इन नोटों के खिलाफ लड़ाई जरूर लड़ेंगे। शिवसेना बहुजन आम आदमी और हिंदुत्व के लिए लड़ने वाला दल है। बीजेपी और देवेंद्र फडणवीस भले ही गोवा में नोटों की नदियां बहा दे, लेकिन शिवसेना की हिम्मत कम नहीं होगी। संजय राउत ने कहा कि बीजेपी छोड़ने वाले सिर्फ गोवा में ही नहीं बल्कि देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश में भी है। वहां भी अब मंत्रियों समेत विधायकों ने पार्टी से दूरी बनाना शुरू कर दिया है। ओपिनियन पोल में यह बताया जा रहा है कि बीजेपी उत्तर प्रदेश की सत्ता में वापसी कर रही है। मेरी उन्हें शुभकामनाएं। हालांकि मेरी जानकारी में जो पक्ष वापस सत्ता में लौट रहा हो उसे कोई भी विधायक या मंत्री छोड़ता नहीं है। दूसरी तरफ फडणवीस ने शिवसेना पर तंज कसते हुए कहा कि शिवसेना की लड़ाई असल में उन नोटों से है जो उनके उम्मीदवारों की जमानत जब्त होने के बाद जाने वाली है।
वायु प्रदूषण के मामले में अब देश की राजधानी दिल्ली के साथ साथ आर्थिक राजधानी मुंबई का भी नाम आने लगा है। इसके बावजूद राष्ट्रीय क्लीन एयर प्रोग्राम के तहत आने वाली योजनाओं को लागू करने की गति धीमी है। इसका अंदाजा Centre for Research and on Energy and Clean Air की रिपोर्ट में लगाया जा सकता है। इस रिपोर्ट में प्रदूषण की रोकथाम के लिए एमपीसीबी और बीएमसी की कमियों को भी उजागर किया है। बीते तीन वर्षों में इस दिशा में कोई कारगर कदम नहीं उठाया गया है। सीआरईए की रिपोर्ट में इस बात पर भी रोशनी डाली गई कि कोविड के चलते प्रदूषण बढ़ाने वाले चार मुख्य स्रोत लॉकडाउन के चलते बंद थे। इसके चलते इन अवधि में मुंबई की हवा शुद्ध थी। इसके अलावा प्रदूषण और मौसम के बीच तालमेल को जानने के लिए कैरिंग कैपेसिटी अध्ययन भी मुंबई अभी तक नहीं किया गया है। प्रदूषण को लेकर स्थानीय स्तर पर समिति का भी गठन किया गया है। समिति की बैठक कब होती है और क्या उसमें निर्णय होते हैं, इसकी भी जानकारी पब्लिक डोमेन में उपलब्ध नहीं है। प्रदूषण नियंत्रण के लिए पंद्रहवें वित्तीय आयोग में मुंबई बीएमसी को 2021 तक 50 करोड़ रुपए की निधि उपलब्ध कराई गई है। इस निधि का उपयोग कहाँ और कैसे किया गया है, इस संबंध में कोई पारदर्शिता नहीं है। यह स्पष्ट है कि मुंबई में प्रदूषण नियंत्रण की दिशा में बीएमसी और संबंधित एजेंसियों की चाल धीमी रही है। मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। ठाणे समेत महाराष्ट्र के कई जिलों में सिंह के खिलाफ एक्सटॉर्शन समेत कई अन्य मामले दर्ज है। महाराष्ट्र एंटी करप्शन ब्यूरो की तरफ से परमबीर सिंह के खिलाफ वसूली के आरोपों की जांच हो रही है। भ्रष्टाचार और एक्सटॉर्शन के आरोपी सिंह को सुप्रीम कोर्ट ने भी गिरफ्तारी और राहत देने से मना कर दिया है। तल्ख टिप्पणी करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यह बेहद परेशान करने वाली स्थिति है कि मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह को अपनी ही पुलिस फोर्स पर भरोसा नहीं है। राज्य सरकार को सीबीआई जांच पर भरोसा नहीं है। यह क्या परिस्थिति हो रही है? यह सब बेहद परेशान करने वाली बात है। जस्टिस एस के कौल की अगुवाई वाली बेंच ने मुंबई पुलिस के पूर्व पुलिस कमिश्नर के वकील ने कहा कि राज्य सरकार की पुलिस उन्हें विभागीय केस से अलग थलग करने की कोशिश कर रही है। जो आरोप एफआईआर में था, वही आरोप विभागीय जांच में लगाया जा रहा है। बता दें कि परमबीर सिंह ने महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के खिलाफ सचिन वाझे समेत अन्य पुलिस अधिकारियों के जरिए 100 करोड़ रुपए की हफ्ता वसूली का आरोप लगाया था। इस मामले में अनिल देशमुख के खिलाफ सीबीआई और ईडी दोनों ही जांच कर रही है। कोलकाता की अभिनेत्री को वेब सीरीज में काम दिलाने का झांसा देकर अश्लील तस्वीरों के सहारे उसे ब्लैकमेल करने वाले और शारीरिक संबंध बनाने की मांग करने वाले एक 24 वर्षीय आरोपी को मुंबई पुलिस ने गिरफ्तार किया है। जी हां, गिरफ्तार आरोपी का नाम ओम प्रकाश तिवारी है। तिवारी ने अभिनेत्री से दावा किया था कि वह कास्टिंग डायरेक्टर है और बॉलीवुड में उसकी अच्छी जान पहचान है।
मालाड पुलिस स्टेशन में दर्ज शिकायत में अभिनेत्री ने बताया कि वह बॉलीवुड की फिल्मों और वेब सीरीज में काम करने की इच्छुक थी। उसी दौरान सोशल मीडिया के जरिए उसको खुद को कास्टिंग डायरेक्टर और प्रोडक्शन हाउस का मालिक बताने वाले तिवारी से जान पहचान हुई। इसके बाद तिवारी ने पहले काम दिलाने के बहाने उससे अंतरंग और निजी तस्वीरें हासिल की। बाद में काम दिलाने के लिए उसे शारीरिक संबंध बनाने की मांग की। अभिनेत्री ने इनकार किया तो आरोपी उसकी अंतरंग तस्वीरें सोशल मीडिया के जरिए सार्वजनिक करने की धमकी देने लगा। परेशान अभिनेत्री ने मामले की शिकायत मालाड पुलिस से की। तकनीकी जानकारी के आधार पर आरोपी को ठाणे जिले के टिटवाला इलाके से गिरफ्तार कर लिया है। छानबीन में खुलासा हुआ कि आरोपी न तो कास्टिंग डायरेक्टर है और न ही उसका प्रोडक्शन हाउस है। उसने कुछ प्रोडक्शन हाउस में काम किया है, साथ ही छोटा मोटा काम भी किया है। प्रवर्तन निदेशालय ने बॉम्बे हाईकोर्ट में हलफनामा दायर कर राज्य के पूर्व गृहमंत्री अनिल देशमुख की पत्नी आरती की ओर से संपत्ति की जब्ती को लेकर दायर याचिका का विरोध किया है। ईडी ने पूर्व मंत्री देशमुख व उनकी पत्नी की संपत्ति की जब्ती को लेकर कार्रवाई शुरू की है, जिसे चुनौती देते हुए आरती ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की है। इस याचिका के जवाब में दायर किए गए हलफनामे में ईडी ने दावा किया है कि देशमुख की पत्नी की ओर से दायर याचिका सुनवाई योग्य नहीं है। याचिकाकर्ता ने याचिका में जो बातें कही है वह ईडी के संबंधित प्राधिकरण के सामने भी रखी जा सकती है। प्राधिकरण ने अब इस विषय को लेकर अपनी सुनवाई को पूरा कर लिया है और अपना आदेश अभी सुरक्षित रखा है। न्यायमूर्ति जीएस पटेल की खंडपीठ ने फिलहाल ईडी के हलफनामे को रिकॉर्ड में लेकर मामले की सुनवाई 19 जनवरी 2022 तक के लिए स्थगित कर दी है। याद रहे कि इससे पहले हाईकोर्ट ने ईडी के प्राधिकरण को कहा था कि वह इस मामले को लेकर सुनवाई कर सकता है और अपना आदेश भी दे सकता है, लेकिन प्राधिकरण का आदेश हाईकोर्ट के निर्णय के अधीन होगा। इसके साथ ही कोर्ट ने ईडी को कड़ी कार्रवाई करने से भी रोक दिया था। याचिका में आरती ने दावा किया है कि नियमानुसार ईडी के प्राधिकरण में एक चेयरमैन व दो सदस्य होना चाहिए, लेकिन प्राधिकरण के गठन में इस नियम का पालन नहीं किया गया है। ईडी ने देशमुख व उनके परिवार के सदस्यों की 4 करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त की है।
उत्तराखंड में विधानसभा चुनाव को देखते हुए अहम निर्णय लिया गया है। भारत चीन सीमा पर बन रही सड़क निर्माण के काम में लगे मजदूर वोट डालने के लिए हेलीकॉप्टर से लाए जाएंगे। वहीं भारत में एक दिन की राहत के बाद कोरोना संक्रमण के नए मामलों में फिर बड़ा उछाल आ गया है। बीते एक दिन में कोरोना के 1,94,720 नए केस दर्ज किए गए हैं। इसी बीच यूपी में बागपत के भाजपा नेता व जिला पंचायत सदस्य मनुपाल बंसल ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट डाली है, जिसमें उन्होंने लिखा कि जो जावेद हबीब के सिर में थूकेगा उसे इक्यावन हजार का इनाम देंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र विधानसभा द्वारा कथित दुर्व्यवहार के लिए भाजपा के 12 विधायकों को एक साल के लिए निलंबित करने के प्रस्ताव को बदतर बताया है। उधर केंद्र ने आकलन वर्ष 2021-22 के लिए नए आयकर रिटर्न्स दाखिल करने सहित कई अनुपालनों की समय सीमा को बढ़ाकर 15 मार्च 2022 तक कर दिया है।
भारत चीन सीमा पर बन रही सड़क निर्माण के काम में लगे मजदूर वोट डालने के लिए हेलीकॉप्टर से लाए जाएंगे। भारी बर्फबारी के कारण बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने फैसला लिया है। सीमांत पिथौरागढ़ जिले के मुनस्यारी में 3400 मीटर की ऊंचाई पर मिलम लास्पा में बड़ी संख्या में श्रमिक भारत चीन सीमा को जोड़ने वाले सड़क के निर्माण कार्य में जुटे हैं। मुनस्यारी से करीब चौपन किलोमीटर दूर लास्पा में छह फीट से अधिक हिमपात हुआ है। मतदान की तारीख तक भी बर्फ से ढके पैदल मार्गों के खुलने के कोई आसार नहीं है, इसलिए स्थानीय मजदूरों को वोट डालने के लिए हेलीकॉप्टर के जरिए निचले इलाकों में लाया जाएगा। अब तक सौ ऐसे लोग चिन्हित किए जा चुके हैं। उधर उत्तरकाशी में बीआरओ के मेजर वीएस वीनो ने बताया कि हमारे यहाँ करीब 3400 मजदूर काम कर रहे हैं, लेकिन अधिकांश रूट खुले हैं, इसलिए मतदान के दिन मजदूरों को अवकाश दिया जाएगा। हमने ऊंचाई वाले इलाकों में काम कर रहे लोगों को मतदान के लिए हेलीकॉप्टर की सुविधा देने का फैसला लिया है। अभी तक सौ ऐसे लोग हैं, आगे भी ऐसे लोग आएंगे तो उन्हें हेलीकॉप्टर से मतदान केंद्रों तक पहुंचाया जाएगा। यह फैसला अपने आप में काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि एक एक वोट का लोकतंत्र में खास महत्व है और यह भविष्य का निर्धारण करने में अपनी अहम भूमिका अदा करता है। भारत में एक दिन की राहत के बाद कोरोना संक्रमण के नए मामलों में फिर बड़ा उछाल आ गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक बीते एक दिन में कोरोना के एक लाख चौरानवे हजार सात सौ बीस नए केस दर्ज हुए हैं और दैनिक संक्रमण दर भी बढ़कर ग्यारह दशमलव शून्य पाँच फीसदी हो गया है। देश में जारी कोरोना की तीसरी लहर के दौरान पहली बार एक्टिव मामले नौ लाख पार हो गए हैं। इस बीच उत्तर प्रदेश में मकर संक्रांति से शुरू होने वाले माघ मेले में सिर्फ एक ही दिन बचा है। इस दौरान मेले में ड्यूटी पर तैनात सात पुलिसकर्मियों में कोरोना पॉजिटिव होने की पुष्टि हुई है। वे ड्यूटी पर राज्य के विभिन्न हिस्सों से मेला परिसर में पहुंचे थे। पुलिस ने एक से दस जनवरी तक लगभग दो हज़ार पुलिसकर्मियों का टेस्ट किया है और उनमें से सात पॉजिटिव निकले हैं। उन्हें स्वस्थ होने तक आइसोलेशन कैंप में रखा गया है। उधर Indian Council of Medical Research यानी आईसीएमआर से जुड़े डॉक्टर जयप्रकाशन मुलील ने बताया कि ओमिक्रॉन वेरिएंट को फैलने से कोरोना वैक्सीन की बूस्टर डोज भी नहीं रोक सकती है। हालांकि उन्होंने कहा कि अब तक यह ऐसी बीमारी है जिससे हम निपट सकते हैं। यह डेल्टा की तुलना में काफी माइल्ड है, पर इसे रोकना व्यवहारिक तौर पर असंभव है। डॉक्टर जयप्रकाश ने कहा कि इस संक्रमण से शरीर में आने वाली इम्यूनिटी जीवन भर रहेगी। मशहूर हेयर स्टाइलिस्ट जावेद हबीब थूक विवाद में सियासत तेज होती जा रही है। अब यूपी में बागपत के भाजपा नेता व जिला पंचायत सदस्य मनुपाल बंसल ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट डाली है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि जो जावेद हबीब के सिर में थूकेगा उसे इक्यावन हजार का इनाम देंगे। उधर बागपत एसपी इस मामले में अनभिज्ञता जता रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस तरह के प्रकरण की उन्हें कोई जानकारी नहीं है। तीन जनवरी को मुजफ्फरनगर में एक सम्मेलन में नगर नई निवासी पूजा गुप्ता के बालों पर जावेद हबीब द्वारा थूका गया, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हुआ।
वहीं दूसरे वायरल वीडियो में उक्त महिला कह रही है कि नुक्कड़ के नाई से हेयर कट करा लूंगी, लेकिन जावेद हबीब से नहीं। बड़ौद शहर स्थित मधुबन कॉलोनी में रहने वाली पूजा गुप्ता वंशिका ब्यूटी पार्लर चलाती है। पूजा को 3 जनवरी को मुजफ्फरनगर में एक सेमिनार में आमंत्रित किया गया था। पीड़िता ने बताया कि उनका अपमान हुआ है। बता दें कि महिला ब्यूटिशियन की शिकायत पर मंसूरपुर थाने में मामला दर्ज हुआ है। यह मुकदमा महामारी अधिनियम संबंधी धाराओं में दर्ज किया गया है। हालांकि वीडियो के वायरल होने के बाद जावेद हबीब ने माफी मांग ली। जावेद हबीब ने इंस्टाग्राम पर वीडियो शेयर करते हुए कहा कि मैं दिल से माफी मांगता हूं। सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र विधानसभा द्वारा कथित दुर्व्यवहार के लिए भाजपा के 12 विधायकों को एक साल के लिए निलंबित करने के प्रस्ताव को बदतर बताया है। जस्टिस एम खानविलकर और दिनेश माहेश्वरी की पीठ ने कहा कि यह अवधि वैध समय सीमा से परे है। इन विधायकों को 5 जुलाई 2021 को एक प्रस्ताव के तहत निलंबित कर दिया गया था। इस दौरान निर्वाचन क्षेत्र का कोई प्रतिनिधित्व नहीं हुआ और जब विधायक वहां नहीं है तो कोई भी निर्वाचन क्षेत्रों का सदन में प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता है। इसलिए निलंबन सदस्य को दंडित नहीं कर रहा है, बल्कि पूरे निर्वाचन क्षेत्र को दंडित कर रहा है। पीठ ने कहा, संबंधित नियमों के अनुसार विधानसभा के पास किसी सदस्य को 60 दिनों से अधिक निलंबित करने का कोई अधिकार नहीं है। पीठ ने कहा, संवैधानिक प्रावधानों के अनुसार किसी निर्वाचन क्षेत्र को 6 महीने से अधिक की अवधि तक बिना प्रतिनिधित्व के नहीं रखा जा सकता। ऐसा कहते हुए पीठ ने महाराष्ट्र राज्य के लिए वरिष्ठ अधिवक्ता सी ए सुंदरम के इस तर्क को स्वीकार करने से इनकार कर दिया है कि कोर्ट विधानसभा द्वारा दिए गए दंड की अवधि की जांच नहीं कर सकता। यह कहते हुए पीठ ने मामले की सुनवाई 18 जनवरी के लिए स्थगित कर दी। केंद्र ने आकलन वर्ष 2021-22 के लिए आयकर रिटर्न्स दाखिल करने सहित कई अनुपालनों की समय सीमा को बढ़ाकर 15 मार्च 2022 तक कर दिया है। वित्त मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि कोविड की स्थिति के कारण करदाताओं और अन्य हितधारकों द्वारा बताई गई कठिनाइयों और आयकर अधिनियम 1961 के प्रावधानों के तहत ऑडिट की विभिन्न रिपोर्ट को इलेक्ट्रॉनिक रूप से दाखिल करने पर विचार करने के बाद निर्णय लिया गया है। साथ ही ऑडिट रिपोर्ट और ट्रांसफर प्राइसिंग ऑडिट रिपोर्ट जमा करने की आखिरी तारीख भी बढ़ाकर 15 फरवरी कर दी गई है। विशेष रूप से केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने पिछले वर्ष 2020-21 के लिए अधिनियम के किसी भी प्रावधान के तहत ऑडिट रिपोर्ट प्रस्तुत करने की नियत तारीखों को 15 फरवरी 2022 तक बढ़ाने का निर्णय लिया है। बयान के अनुसार पिछले वर्ष 2020-21 के लिए अधिनियम की धारा 92 के तहत अंतर्राष्ट्रीय लेन देन या निर्दिष्ट घरेलू लेन देन में प्रवेश करने वाले व्यक्तियों द्वारा एक लेखाकार से रिपोर्ट प्रस्तुत करने की नियत तारीख अब 15 फरवरी 2022 है। यह तीसरा मौका है जब वित्त वर्ष 2022-21 को लेकर आयकर रिटर्न्स भरने के समय सीमा बढ़ाई गई है। मूल रूप से आयकर रिटर्न्स जमा करने की अंतिम तिथि 31 अक्टूबर 2021 थी। वहीं ट्रांसफर प्राइसिंग सौदों के लिए रिपोर्ट जमा करने की तारीख 30 नवंबर 2021 थी।
अपने ही घर में घिरे पाकिस्तान की अक्ल अब ठिकाने आ रही है। उसने अपनी नई सुरक्षा नीति में कहा कि अगले सौ साल तक अब वह भारत के साथ कोई बैर नहीं पालेगा। वही भारी कर्ज के बोझ से दबा श्रीलंका कभी भी दिवालिया हो सकता है। देश में महंगाई चरम पर पहुंच गई है, खासकर सब्जियों और दूध की कीमत में भारी इजाफा हुआ है। तो उत्तर कोरिया के मिसाइल टेस्ट के बारे में बड़ा खुलासा हुआ है। दक्षिण कोरिया की सेना ने कहा है कि उत्तर कोरिया की ओर से पिछले सप्ताह हाइपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण किया गया था। इसी बीच लैटिन अमेरिका देश अर्जेंटीना में एक महिला जज उस समय फंस गई जब उसे एक कैदी को किस करते हुए कैमरे में कैद कैद कर लिया गया था। इस कैदी को देश के दक्षिणी चुबुट प्रांत में एक पुलिसकर्मी की हत्या को दोषी पाया गया था। उधर तालिबान ने काबुल में कथित तौर पर ट्विटर पर भड़काऊ बयान देने के आरोप में हिरासत में लिए गए जाने माने प्रोफेसर फैजुल्लाह जलाल को रिहा कर दिया है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
भारत के साथ रिश्ते खराब करके करोड़ों का घाटा उठा रहे पाकिस्तान के हुक्मरानों को अक्ल आ गई है। अपने नए राष्ट्रीय सुरक्षा नीति में उसने कहा है कि हम अगले सौ साल तक भारत के साथ बैर नहीं करेंगे। आने वाले दिनों में देश की विदेश नीति में पड़ोसी देशों के साथ शांति और आर्थिक कूटनीति को प्रमुखता से स्थान देंगे। इस सौ पन्ने की गोपनीय राष्ट्रीय सुरक्षा नीति में कहा गया है कि भारत के साथ बिना कश्मीर मुद्दे के अंतिम समाधान के व्यापार और बिजनेस रिश्ते को बढ़ाया जाएगा। बता दें कि पाकिस्तान के बीच कश्मीर मुद्दे को लेकर तनाव बना हुआ है। इससे व्यापार और आर्थिक रिश्ते भी खराब हो गए हैं। कश्मीर का विशेष दर्जा खत्म करने के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच संबंध ठहर गए हैं। पाकिस्तान ने भारत के कश्मीर पर उठाए गए कदमों के जवाब में राजनयिक रिश्तों को कम कर दिया था और द्विपक्षीय व्यापार को निलंबित कर दिया था। पिछले साल फरवरी महीने में उस समय दोनों देशों के बीच संबंधों को सामान्य कराने की दिशा में कुछ प्रगति होती दिख रही थी, जब दोनों पक्ष एलओसी पर सीजफायर उल्लंघन को रोकने पर सहमत हो गए थे। हालांकि यह प्रक्रिया इससे ज्यादा आगे नहीं बढ़ सकी। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान ने अपने नए राष्ट्रीय सुरक्षा नीति में कहा है कि अब वह जियो स्ट्रेटजिक के बजाय जियो इकोनॉमिक्स पर फोकस करेगा। भारी कर्ज के बोझ से दबा श्रीलंका कभी भी दिवालिया हो सकता है। देश में महंगाई चरम पर पहुंच गई है। खासकर सब्जियों और दूध की कीमत में भारी इजाफा हुआ है। हालत यह हो गई है कि बाजार में दूध की चाय बिकनी बंद हो गई है। देश में खाने पीने के सामानों की कीमत आसमान छू रही है। इस महंगाई ने लोगों की कमर तोड़कर रख दी है। सरकारी आंकड़ों के मुताबिक खाने पीने की कीमत में एक महीने में ही पंद्रह फीसदी का इजाफा हुआ है। इसकी सबसे बड़ी वजह सब्जियों की कीमत में बेतहाशा बढ़ोतरी है। करीब चार महीने में कुकिंग गैस सिलेंडर की कीमत भी दोगुनी हो गई है। इस वजह से लोगों ने खाने बनाने के लिए एक बार फिर लकड़ी का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। श्रीलंका में विपक्ष के प्रमुख नेता और अर्थशास्त्री हर्षा डी सिल्वा का कहना है कि देश पूरी तरह से दिवालिया हो जाएगा।
ऐसा ही चलता रहा तो आयात रुक जाएगा, पूरा IT system बंद हो जाएगा। यहाँ तक कि हम गूगल मैप का भी इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे क्योंकि हम इसके लिए पैसे देने की स्थिति में नहीं होंगे। बढ़ती महंगाई के कारण राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे ने देश में आर्थिक आपातकाल लागू कर दिया है। सेना को यह सुनिश्चित करने का अधिकार दिया गया है कि लोगों को सरकार द्वारा तय कीमत पर सामान मिले। एक के बाद एक किलर मिसाइल परीक्षण कर रहे उत्तर कोरिया के मिसाइल टेस्ट के बारे में बड़ा खुलासा हुआ है। दक्षिण कोरिया की सेना ने कहा कि उत्तर कोरिया की ओर से पिछले सप्ताह हाइपरसोनिक मिसाइल का परीक्षण किया गया था। यह मिसाइल ध्वनि की रफ्तार से 10 गुना ज्यादा की स्पीड से मार करने में सक्षम है। उत्तर कोरिया के इन हाइपरसोनिक मिसाइल परीक्षणों की अहमियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि दो साल बाद तानाशाह किम जोंग उन खुद इसे देखने पहुंचा था। तानाशाह किम जोंग उन ने उत्तर कोरियाई वैज्ञानिकों का आह्वान किया था कि वे देश के सैन्य ताकत को बनाने के लिए अपने प्रयासों को और ज्यादा तेज करें। इस बीच दक्षिण कोरिया ने कहा है कि मंगलवार को उत्तर कोरिया की ओर से दागी गई मिसाइल अधिकतम 60 किलोमीटर की ऊंचाई पर करीब 700 किलोमीटर तक गई। उसने कहा कि उत्तर कोरियाई मिसाइल पहले दागे जाने वाली मिसाइलों से ज्यादा आधुनिक थी। उधर जापान के रक्षा मंत्रालय ने कहा है कि यह उत्तर कोरियाई मिसाइल उनके देश के विशेष आर्थिक क्षेत्र के बाहर जाकर गिरी थी। माना जा रहा है कि ताजा परीक्षणों के जरिए उत्तर कोरिया ने अपनी तकनीकी प्रगति को दुनिया को दिखाया है। लैटिन अमेरिकी देश अर्जेंटीना में एक महिला जज उस समय फंस गई जब उसे एक कैदी को किस करते हुए कैमरे में कैद कर लिया गया। इस कैदी को देश के दक्षिणी चुबुट प्रांत में एक पुलिसकर्मी की हत्या का दोषी पाया गया था। यह वही महिला जज मरिएल सुअरेज है जिसने एक हफ्ते पहले ही कैदी क्रिश्चियन मै बुस्टोस की आजीवन कारावास की सजा को कम करने का प्रयास किया था। मरिएल को गत 29 दिसंबर को जेल के अंदर कैदी को किस करते हुए पकड़ा गया। इस घटना का वीडियो अब सोशल मीडिया में काफी शेयर किया जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक मरियल जजों के उस दल का हिस्सा थी जिसने कैदी बुस्टोस को पुलिसकर्मी लियोनार्डो टिटो रॉबर्ट्स की साल 2009 में हत्या किए जाने के मामले में आजीवन कारावास दिए जाने के फैसले पर सुनवाई कर रहा था। जज मरियल दल में एकमात्र ऐसी जज थी जिसने बुस्टोस को आजीवन कारावास दिए जाने के फैसले के खिलाफ वोट दिया था। वह भी तब जब उन्हें यह बताया गया था कि बुस्टोस एक बेहद खतरनाक कैदी है। मरियल का बुस्टोस को बचाने का प्रयास व्यर्थ गया और अब आजीवन जेल में चक्की पीसनी पड़ेगी। यह सजा अब पिछले सप्ताह ही शुरू हो गई है। उधर इस मामले पर अब मरियल ने सफाई दी है। तालिबान ने काबुल में कथित तौर पर ट्विटर पर भड़काऊ बयान देने के आरोप में हिरासत में लिए गए जाने माने प्रोफेसर फैजुल्लाह जलाल को रिहा कर दिया है। उन्हें किसी अज्ञात जगह पर रखा गया था। तालिबान सरकार के प्रवक्ता जबीउल्लाह मुजाहिद ने एक ट्वीट में आरोप लगाया था कि फैजुल्लाह जलाल सोशल मीडिया पर बयान देकर लोगों को भड़काने का काम कर रहे हैं। वे लोगों को मौजूदा व्यवस्था के खिलाफ भड़काने की कोशिश कर रहे हैं।
और लोगों की गरिमा के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। उन्हें इसलिए गिरफ्तार किया गया ताकि अन्य लोग इस तरह के एक निराधार बयान न दे, जिससे दूसरों की प्रतिष्ठा प्रभावित हो। दूसरी ओर प्रोफेसर के परिवार ने कहा कि तालिबान ने जिस ट्विटर अकाउंट का हवाला दिया है वह उनका नहीं बल्कि एक फर्जी अकाउंट था। प्रोफेसर जलाल की गिरफ्तारी की खबर फैलने के कुछ ही समय बाद अलग-अलग इलाकों से समर्थन की झड़ी लग गई। लोगों ने प्रोफेसर की तत्काल रिहाई की मांग के साथ तालिबान की कार्रवाई की निंदा भी की। अब परिवार वालों ने सोशल मीडिया पर उनकी रिहाई की घोषणा की है। प्रोफेसर जलाल की बेटी हसीना जलाल ने अपने पिता की रिहाई के लिए सोशल मीडिया पर एक अभियान शुरू किया था। वे वॉशिंगटन में जॉर्ज टाउन विश्वविद्यालय की फेलो है, जबकि प्रोफेसर जलाल अफगानिस्तान के नेतृत्व के मुखर आलोचक है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।